आज के वीडियो में हम इंटल के 10th generation के बारे में बात करेंगा 10th generation जो कि आज से जो है वो यह आज के बाद से तुम जो है वो अगर तुम्हें इंटरस्ट है 10th generation में ते तुम उसका PC बिल्ड एन उसको बाई कर सकते हो unfortunately नुकसान वाली या फिर मैं कहूं sad news ये है कि मेरे पास जो इंटल के 10th generation के जो review unit या फिर review sample आने वाला था वो यह जो भी तुम्हारा COVID-19 चल रहा है उसके चक्कर में customs में अटका पड़ा है मतलब अब क्यूंकि जो CPUs हैं वो आने थे दूसरी country से यानि कि USA से सो वहां से आने के बाद यहां पर डेली customs में उसको पकड़ के रखे वे हैं क्यूंकि आज कल तुम्हें पता है country में क्या situation चल रहा है लॉक्टाउन चल रहा है तो उससे वजह से जो CPU मुझे कब के मिल जाने चाहिए थे और मैंने benchmark करके इस वीडियो में तुम लोगों को जो है वो actually benchmarking result देने थे वो जो है वो unfortunately COVID-19 यानि की human malware के वज़े से मैं नहीं दे सकता है और कोई बात नहीं लेकिन जैसे यह आएंगे जैसी यह CPUs आते हैं मैं इनका review officially of course publish करूँगा and officially तुमको जो हो जरूरू इसके benchmark देखो मिलेंगे लेकिन आज हमें analyze करेंगे कि कैसी performance तुमें देने वाला है एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता तूँ कि प्लीज आजकल जो हो तुमने खुद देख लिए होंगे Amazon में Amazon बाकि जितने भी website से like super clock PCs इन सब पर PC components की prices बढ़ रहे हैं ठीक है तो अगर आप PC भले बाद में build दर्मा चाहते ह वो खरीद के रख लें अगर माउस, कीबोर्ट, हैडफोन, मॉनिटर वगरा, accessories अगर चाहे है तुम इंटल का build करो चाहे है अपनी का, माउस, कीबोर्ट तो यूज करोगे न, हैडफोन तो यूज करोगे, कैबिनेट तो यूज करोगे, पावर सप्लाई तो यूज करोगे तो वो component जो हो essentially खरीद के रखलो पहले से अपने घरवालों को मना हो अगर तुम green zone, orange zone में हो खरीद के रखलो prices बढ़ रहे हैं description में दिएगा Amazon के link से अगर shopping करोगे तो उसे channel को support मिलेगा तो description के दिएगा Amazon के link से जाके top 5 headphone की video देखो मेरी top 5 keyboard, top 5 mouse top 5 cabinet, top 5 monitors जाके देखो, खरीदो, description में दिएगा Amazon link से channel को support मिलेगा बात करते हैं 10900K की जो तुम्हारे सस्ते i5 and i3s हैं उनके बारे में हम बात में discuss करेंगे देखो, जो तुम्हारे 10900K यह तो power hog होने वाला है बतलब कि तुम्हेरे जो है वो of course, of course, तुमको gaming में अच्छे performance देखिन को मिलेंगे Intel के पास frequency advantage है और low core latency का जो हो advantage है तो Intel को जो है वो यहाँ पर definitely boost देखने को मिलने वाला है लेकिन again, जो तुम्हारे multi-core scenarios है like तुम्हारी rendering हो गए, तुम्हारे टाइल बेस benchmarks हो गए तुम्हारे multi-core and multi-thread digitalize करने वाली applications है ना कोई भी तुम्हारी application है इस type की वो जो है, वो AMD को definitely support करने वाली है उसमें तुम्हारे E13900 है, जो कि सिर्फ 12-core का CPU है वो जो है, वो तुम्हारे definitely advantage देगा 10900K के मुगाबले, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ देखने को मिलती है वो है power consumption power consumption जो है, वो 10900K का बहुत जाद है अगर मैं इस leaked benchmark के पास जाओ, तो इनका power consumption अगर मैं एक overclock 10900K के तरफ जाओ, तो वो जो है, वो 300W से भी उपर है 330W, बहुत जाद है 330W, ना, Intel ने तुम्हारे खुद के die height जो है, उसके अंदर छोटी करी है and die height छोटी करने का फाइदा यह है, कि तुम जो है, वो ज्यादा बेटर heat transfer कर सकते हो, ज्यादा efficient heat transfer कर सकते हो IHS में ताकि तुम्हारा cooloscope ज्यादा अची से dissipate कर पाए but again, यह इतना भी काफी नहीं है इसके लिए तुम्हें डेफिनिटली एक 360M का cooler सही है with, with अच्छे खासे static pressure वाले fans क्योंकि अगर तुम इसको cool करने वाले हो, तुम्हारा ambient, I think, अगर तुम Indian हो तो तुम्हारा ambient बहुत ज़ादा ही होगा अगर तुम Southern part में रहते हैं, तुम्हारा और ज़्यादा होगा and उस case में मैं तुम्हें बोलूँ, अगर तुम 1090 के को ले रहे हो, तो तुम्हें कस्टम लूप बिल्ड कर लो, वो तुम्हां ले जादा बेटर option पढ़ेगा अगर तुम गेमिंग के लिए बिल्ड को कर रहे हो, तो अगें, यह बात obvious है कि गेमिंग में 1090 की, of course, कुछ Fs से AMD competitive से आगे होगा लेकिन जो तुम्हारे multi-core जहां पर performance की ज़रत पढ़ेगी, वहां पर again AMD आगे होगा इंटल का power consumption जाता है, इंटल की थोड़ी pricing में issues हैं, तो वहां पर तुम्हें disadvantage देखने को मिलता है, तुम्हें stock cooler देखने को नहीं मिलता है, जबकि 3900X के साथ तुम्हें बेशक एक stock cooler देखने को मिलेगा, जो कि कुछ value प्रोवाइड करता है, बजाए इंटल में तुम्हें शूर नहीं हो, लेकिन i5 में भी, i5 में भी अगर इंटल cooler इंप्रोव नहीं करता है, इंटल सेम cooler प्रोवाइड करता है, वो भी issue होने वाला है, तुम literally अपने जो i5 lineup उसके अंदर hyper threading enable कर रहो, and hyper threading enable करने का मतलब है, तुम heat output बड़ा रहे हो, क्योंकि एक बात यहाँ पर अगर तुम्हारा i5 है, वो definitely जादा heat निकानने वाला है, and क्योंकि वो जादा heat निकानने वाला है, तिन तुमको एक अच्छा cooler चाहिए होगा, भले ही वो एक तुम्हारा stock cooler के साथ आएगा, बट हम इंटल का stock cooler पता है, वो किस टाइप के होते हैं, इंटल, please, अपना stock cooler improve कर एगा, even though तुम एक i5 यूस करो, because अगर तुम ऐसा नहीं करते हो, then तुम्हारे i5 के अंदर वो जो boost clock है, उसकी boost clock वो जो achieve ही नहीं कर पायो, क्यों boost clock अच्छीव करने के लिए तुम्हारे temperatures कम होने चाहिए, तब ही CPU आगे boost हो करना हो, अगर तुम साथ है, तुम्हारे CPU i3 जो तुम्हारा आता है, 10100 इस टाइप की CPU है, ये किस price पर आते हैं, किस price पर launch होते हैं, ये जो हो देखने वाली बात हो कि, and plus AMD का 3300X, incredible CPU है, 3300X, मुझे लगता है कि Intel का i3 जो है, 3300X को beat करेगा, 3300X जो है, तुम्हारे i5 लाइनप में, तुम्हारे Ryzen 5 3600 स्टिल एक better option ह एक अच्छे cooler के साथ आता है, अच्छे price पर आता है, तो अगे नाचकल prices बढ़ रही हैं, तो depending कि Intel के CPUs किस price पर आते हैं, क्या उनकी temperatures रहते हैं, क्या उनकी temperatures रहते हैं, क्या अगर मैं इस generation की बात करूँ, 10900 की के तो बहुत ज़्यादा temperatures है, i5 में जाओ, definitely i5s के भी temperatures बढ करने वाले हैं, कितना तुम्हें वो temperature रफेक्ट करते हैं, क्या gaming performance देखने को मिलती है, क्या वो worth it है, 3600 के मुकाबले, यह जो है वो तुम्हें आने वाली वीडियो से पता चलेगा, उसके लिए जो हो चैनल को सब्सक्राब कर ले, एंड वीडियो को लाइक कर ले धन्याद वे, टेक कर देखुए